पहली बार विधायक बने तो नाम रख लीजिए ना कायर बहादुर सिंह। माननीय कायर बहादुर सिंह जी, यह घोषणा करना है चाहिए आपको कि जिसके घर में पूजा पाठ होता है कि ऐसे आस्था पर हमला करने वाले लोगों का जनता इलाज जानती है।
नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। देखिए, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राजद के नेताओं को बार बार समझाया, कई बार समझाया, पर फिर भी नहीं माने। देखिए, फतेह बहादुर हैं जो कि राजद से विधायक हैं, लगातार आस्था से जुड़े हुए चीज़ों पर टीपा टिप्पणी और बयान देते नजर आते हैं। ऐसे में जेडीयू के एमएलसी है, मुख्य प्रवक्ता हैं नीरज कुमार ने जमकर निशाना साधा है और नाम भी बदल दिया है। देखिए, फतेह बहादुर सिंह को कायर बहादुर सिंह कह रहे हैं। सबसे पहले आप नीरज कुमार को ही सुनिए।
नाम के विपरीत आचरण, पहली बार विधायक बने तो नाम रख लीजिए ना कायर बहादुर सिंह, कि हम इतने बड़े कायर हैं कि हम देवी देवता पर धार्मिक आस्था पर तो टिप्पणी तो करते हैं, लेकिन उसके घर जाकर भोज भी खाते हैं, उसके घर पर जाकर के शादी समारोह में भी शामिल होते हैं। तो आखिर इस बात की सार्वजनिक घोषणा करिए माननीय कायर बहादुर सिंह जी, यह घोषणा करना है चाहिए आपको कि जिसके घर में पूजा पाठ होता है, अगरबत्ती दिखाई जाती है, सामाजिक समारोह में मंत्रोच्चार होता है, श्राद्ध होता है, अगर श्मशान जाना पड़ता है वहां भी मंत्र, मंत्र की प्रक्रिया पूरी होती है, तो हम वहां नहीं जाएंगे, ऐसा घोषणा करिएगा तभी माना जाएगा, नहीं तो जनता प्रतीक्षारत रहती है कि ऐसे आस्था पर हमला करने वाले लोगों का जनता इलाज जानती है।
तो आपने सुना नीरज कुमार को स्पष्ट रूप से कहते नजर आ रहे हैं कि फतेह बहादुर सिंह अपने नाम के अनुकूल नहीं हैं, उनका नाम तो कायर बहादुर सिंह होना चाहिए था। जिस तरीके से वो लगातार आस्था से जुड़े हुए चीज़ों पर सवाल खड़े करते हैं, बयान देते हैं, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। और लगातार देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी कई बार अपने बयान में ये बात कहते रहे हैं कि जिससे लोगों की आस्था जुड़ी हो उस पर कभी भी टीपा टिप्पणी या फिर कोई बयान नहीं देना चाहिए, बयान देने से बचना चाहिए। मगर फतेह बहादुर सिंह जो कि राजद से विधायक हैं, वो लगातार बयान दे रहे हैं और खुलकर कई सवाल खड़े कर रहे हैं। खैर, नीरज कुमार जो कि जेडीयू के कद्दावर नेता हैं, एमएलसी हैं, प्रवक्ता हैं, उनका गुस्सा फूटा है और जमकर सुना दिया है खरी खोटी। अब देखने वाली बात यह है कि क्या राजद फतेह बहादुर सिंह जिस तरीके से बयान दे रहे हैं उनको लेकर के क्या कार्रवाई करेगी, क्या समझाने की कोशिश करेगी। खैर, इस वीडियो में इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।